Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, अगर आपके फेस पर पिंपल्स के Spots हैं या फिर पिंपल्स बहुत ज़्यादा होते हैं या फिर आपके आईज़ के अगल-बगल डार्क सर्कल हो गई हैं या फिर आपके फेस की जो शाइन है या चमक है वो ख़त्म हो गई है, ग्लो ख़त्म हो गया है, तो आपके लिए मैं आज बहुत अच्छी वाली रेमेडी लेकर आई हूँ जिससे आपको इंस्टेंट रिजल्ट मिलेगा। तो चलिए देखते हैं हम इस रेमेडी को कैसे बना सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं।
तो इसके लिए सबसे पहले हमें लेना है गुलाब जल और गुलाब जल को कॉटन के हेल्प से अपने पूरे फेस पर अच्छे से लगाना है, जिससे हमारा फेस जो है वो अच्छे से क्लीन होगा। जो भी डर्ट या गंदगी होगी वो अच्छे से साफ़ होगा। और इसके बाद जब भी हम कोई फेस क्रीम लगाएंगे या फिर कोई Facepack लगाएंगे तो वो अपना अच्छा रिज़ल्ट देगी। फेस को क्लीन करने के बाद सेकंड स्टेप है हमारा Facepack अप्लाई करना। तो चलिए देखते हैं कि हम यहाँ पर Facepack कैसे बना सकते हैं। तो इसके लिए हमें सबसे पहले लेना है आटा, गेहूं का आटा जो कि सबके घर में अवेलेबल होता है। तो हमें यहाँ पर एक चम्मच गेहूं का आटा लेना है। इसके बाद हमें इसमें ऐड करना है आधा चम्मच मुल्तानी मिट्टी, जो कि हमारे Skin के लिए बहुत ही अच्छी होती है। नेक्स्ट हमें लेना है ऑरेंज। ऑरेंज मतलब कि संतरा। संतरा तो हमें आसानी से मिल जाएगा और आजकल तो संतरे का ही मौसम भी चल रहा है। तो हमें कुछ इस तरह से संतरे को लेना है और इस तरह से इसका जूस निकाल लेना है। ये हमारे Skin के लिए बहुत ही अच्छा होता है और संतरा तो खाने में भी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो हमें इसका एक चम्मच जूस डालना है इस Facepack में और फिर हम इसमें ऐड करेंगे कुछ बूंदे नींबू के रस की। इसके बाद हमें इसमें ऐड करना है गुलाब जल। तो हमें एक चम्मच गुलाब जल लेना है और इसमें ऐड करना है। और अगर आपको गुलाब जल सूट नहीं करता या आपके पास गुलाब जल नहीं है तो आप इसकी जगह पानी का भी यूज़ कर सकते हैं। और इन सबको मिक्स करके कुछ इस तरह से आपको इसका पेस्ट बना लेना है। जब इसका पेस्ट बन जाए तो इसमें लास्ट में ऐड करना है हमें नीम की पत्ती का पाउडर। इसे मैंने घर पर ही सुखाकर पीस लिया है और इसका पाउडर बना लिया है। इसे आप ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। अगर आपके बहुत ज़्यादा मुहासे या दाने निकलते हैं तो उसके लिए ये बहुत ही अच्छा है और भी ये बहुत ही फ़ायदा करता है हमारी Skin के लिए। और अगर आपके पास नीम की पत्ती का पाउडर नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो आपको कुछ इस तरह का पेस्ट बना लेना है। अब Facepack को हमें अपने पूरे फेस पर अच्छे से अप्लाई कर लेना है। Facepack आपको थिक ही कुछ इस तरह से बनाना है, तभी ये अच्छे से हमारे पूरे फेस पर अप्लाई होगा।
तो इस Facepack में हमने जो आटे का यूज़ किया है, तो गेहूं का आटा एक बहुत ही अच्छा स्क्रबर की तरह वर्क करता है। ये क्या करेगा, हमारे जो Skin है, मतलब कि जो डेड Skin है हमारे फेस की, उसे अच्छे से निकाल देगा। और जो इसमें हमने नींबू डाला है वो एक ब्लीचिंग एजेंट की तरह वर्क करेगा, जो कि हमारे कलर को फेयर करने में हेल्प करेगा। और जो मैंने इसमें संतरे का जूस डाला हुआ है उसमें होता है साइट्रिक एसिड, जो कि हमारे Skin के लिए बहुत ही अच्छी होती है। इससे हमारे फेस पर बहुत ही अच्छा ग्लो आता है। और इसमें मैंने मुल्तानी मिट्टी को ऐड इसलिए किया है क्योंकि ये हमारे फेस के Skin के एक्स्ट्रा ऑयल को एब्जॉर्ब कर लेता है, जिससे हमारे पिंपल्स की प्रॉब्लम ख़त्म होती है। और नीम की पत्ती तो आप जानते ही हैं कि हमारे Skin के लिए कितनी अच्छी होती है। ये हमारे पिंपल्स, दाग धब्बे, एक्ने, सारी प्रॉब्लम्स को ख़त्म करता है। हमें कुछ इस तरह से अपने पूरे फेस पर इस Facepack को अप्लाई कर लेना है और जब ये अच्छे से सूख जाए, यानी कि 20 से 25 मिनट अच्छे से रखने के बाद हमें ठंडे पानी से अपने फेस को वॉश कर लेना है। इसके बाद आप रिज़ल्ट खुद ही देखेंगे। तो चलिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।